नमस्कार दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं प्रदूषण के बारे में और दिल्ली की जहरीली हवा के बारे में। दिल्ली की जहरीली हवा में लोग हुए बेहाल। देश की राजधानी दिल्ली में जहां एक और जोरदार ठंड पर रही है, वहीं दूसरी ओर वायु प्रदूषण अपने खतरनाक स्तर पर पहुंच गया है। दिल्ली की हवा में प्रति घन मीटर 200 माइक्रोग्राम पीएम 2.5 प्रदूषक तत्व दर्ज किए गए हैं। ये विश्व स्वास्थ्य संगठन की सेफ लिमिट से आठ गुना ज्यादा है। 25 माइक्रोग्राम और सेफ लिमिट को माना जाता है। बोर्ड ने अब दिल्ली के बदरपुर पावर प्लांट को मार्च तक बंद करने का फैसला किया है। कोयले से बचने वाले इस पावर प्लांट से 700 मेगावाट बिजली मिलती है, लेकिन प्रदूषण को काबू में करने के लिए इसे बंद कर दिया गया है। दो दिनों तक दिल्ली में प्रदूषण से राहत के आसार नहीं है। लोगों को जानलेवा स्मॉग से बचाने के लिए अब ईपीसीए ने दिल्ली एनसीआर में अगले दो दिन तक ठोस कदम उठाए हैं। दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण फैलाने वाली तमाम गतिविधियां प्रतिबंधित रहेंगी। इसमें निर्माण कार्यों पर प्रतिबंध रहेगा और नियमों का उल्लंघन करने पर भारी भरकम जुर्माना लगाने के साथ कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। दिल्ली एनसीआर के इलाकों में 26 तक फैक्ट्रियां बंद रहेंगी और दिल्ली एनसीआर की कोयला एवं बायोमास से चलने वाली तमाम जो इकाइयां हैं और जितने भी औद्योगिक इकाइयों को बंद रखा जाएगा। दिल्ली व उसके आसपास के क्षेत्रों में प्रदूषण फैलाने वाले वाहनों के खिलाफ पुलिस सघन अभियान चलाएगी और साथ ही जाम ना लगे इसके लिए भी ट्रैफिक नियंत्रण पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। यातायात पुलिस को जाम मुक्त ट्रैफिक के संचालन करने के लिए विशेष टीमें तैनात करने के भी निर्देश दिए गए हैं। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली व इसके आसपास हवा की रफ्तार बेहद कम है। ऐसे में 26 दिसंबर तक प्रदूषण का स्तर गंभीर स्थिति में ही रहेगा। 24 दिसंबर सोमवार को दिल्ली दिवाली के दिन से भी ज्यादा प्रदूषित रहेगी। सीपीसीबी ने खतरनाक प्रदूषण के चलते लोगों को घरों में रहने की सलाह दी है। कुल मिलाकर दिल्ली गैस का चैम्बर बनती जा रही है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर प्रदूषण का स्तर बहुत ज्यादा बढ़ गया है, जिसके चलते इतने सारे निर्देश दिए गए हैं सिर्फ जनता की भलाई के लिए। और कहीं ना कहीं हर एक जो भी लोग होते हैं वो जिम्मेदार होते हैं इन चीजों के लिए। कहीं ना कहीं लोगों को इस चीज पर ध्यान देना चाहिए और प्रदूषण का स्तर जो बढ़ रहा है, जिसकी वजह से इतनी ज्यादा गंभीर बीमारियों का जन्म हो रहा है, उन पर सभी पर रोक लगनी चाहिए। और इसी में हमें एक एक कर कर आगे बढ़ना पड़ेगा और इस प्रदूषण का स्तर हमें कम करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक हम शुरुआत नहीं करेंगे तब तक इस चीज का अंत नहीं होगा। तो मैं जल्दी लौटूंगी राजनीति से जुड़ी या फिर एंटरटेनमेंट से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के साथ। Thank you so much, keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसके साथ साथ Todez की ऐप को जरूर डाउनलोड करें। धन्यवाद।